नागालैंड से कुछ समय पहले नौकरी छोड़कर इंदौर लौटे जवान की हत्या कर दी गई। उन्होंने इंदौर के भंवर कुआं इलाके में वाइन शॉप के बाहर कुछ लोगों को शराब पीने से रोका था। विवाद के बाद बदमाश फिर लौटे और मारपीट के सिर से पत्थर मारकर भाग गए। उन्हें घायल अवस्था में तत्काल अस्पताल पहुंचाया गया, जहां उपचार के दौरान सोमवार देर रात दम तोड़ दिया। पुलिस ने इस मामले में दो संदिग्धों को पकड़ा है, अभी पूछताछ की जा रही है। टीआई शशिकांत चौरसिया के मुताबिक घटना लिम्बोदी स्थित शराब दुकान की है। यहां अशोक पुत्र बालकृष्ण राव निवासी पिपलिया राव पर बदमाशों ने शुक्रवार रात को हमला कर दिया। उन्हें तत्काल में निजी अस्पताल में फिर एमवाई अस्पताल पहुंचाया गया, जहां सोमवार को रात उनकी मौत हो गई। पुलिस ने मामले में हत्या के केस दर्ज कर जांच शुरू की है। पुलिस ने वाइन शॉप के बाहर लगे सीसीटीवी रिकॉर्डिंग के आधार पर दो संदिग्धों को हिरासत में लिया गया है। मृतक वाइन शॉप पर सुरक्षा कर्मी था। पुलिस के मुताबिक 12 अगस्त को रात को वाइन शॉप के बाहर खड़े होकर कुछ लोगों शराब पी रहे थे। इस पर अशोक राव ने उन्हें रोका था। यहां पर विवाद करने लगे। इस दौरान वाइन शॉप के मैनेजर और अन्य लोग वहां पहुंचे और बदमाशों को वहां से भगा दिया। बाद में युवक शराब पीकर वापस आए और अशोक राव के साथ मारपीट करने लगे। अशोक को जमीन पर गिरते हुए सिर पर पत्थर मारकर भाग गए। घटना के बाद गार्ड को उपचार के लिए गौरव अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं से अगले दिन उन्होंने एमवाई भेजा गया था। अशोक पहले एसएफ में थे, जहां उनकी नागालैंड में पोस्टिंग थी। कुछ समय पहले उन्होंने नौकरी छोड़ है, तब से वे सिक्योरिटी कंपनी में काम करने लगे थे। अशोक के भाई शिवाजी पुलिस विभाग में हेड कांस्टेबल के पद से रिटायर्ड हैं। अशोक के परिवार बेटा चिंटू और दो बेटी है। बेटा इलेक्ट्रॉनिशियन का काम करता है।